हेलो गाइस, मैं रत्नेश कुमार और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल Achiever's EDGE. Guys, जैसा कि UGEAC का काउंसलिंग स्टार्ट हो चुका था BCECE पे बहुत सारे स्टूडेंट्स अपने रजिस्ट्रेशन करने के बाद UGEAC 2020 को अप्लाई कर चुके थे। चॉइस फिलिंग करने के बाद वो लॉक भी कर चुके थे बहुत सारे स्टूडेंट्स। पर यहाँ पे एक ट्विस्ट ये आया है कि BCECE ने एक न्यू नोटिस जारी किया है। मैं वो नोटिस पहले आपको दिखा देता हूँ, उसमें क्या लिखा हुआ है। उसके अकॉर्डिंग जो भी इन डिप्लोमा इंजीनियरिंग पास स्टूडेंट्स हैं वो साथ में अपना UGEAC में बिहार इंजीनियरिंग कॉलेजेस के लिए, गवर्नमेंट और प्राइवेट के लिए वो अप्लाई करेंगे। It means आपने जो भी अब तक चॉइस फिलिंग किया था, जो भी लॉक किया था अपना लिस्ट बनाकर, वो नल है, वो वाइड है, वो वैलिड नहीं है। अब जो आपको जो भी प्रोसेस करना होगा वो आगे के नोटिस के अकॉर्डिंग करना होगा। अब आगे जो भी नोटिस आएगा, जब भी आएगा, उसके बाद आपको फिर से चॉइस फिलिंग और रजिस्ट्रेशन वगैरह ये सब करना होगा। लेकिन जो आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया था BCECE के वेबसाइट पे, वो आपका सेम टू सेम रहेगा। बस आपको जो चॉइस फिलिंग था उसके बाद का प्रोसेस आपको करना होगा, और वो कब होगा वो आपको नेक्स्ट नोटिस में बताया जाएगा। It means आपका जितने भी टाइम शेड्यूल थे, अब जो भी ओल्ड वाला टाइम शेड्यूल था, जो नाइन्थ नवंबर तक चॉइस फिलिंग अनलॉकिंग करना था, फर्स्ट राउंड का रिजल्ट जो आने वाला था और नेक्स्ट राउंड जो भी होने वाले थे, वो सब चेंज हो जाएंगे, वो सब कैंसिल हो गए हैं। और नेक्स्ट नोटिस में आपको बताया जाएगा कि कब वो होने वाला है। अब इससे फ़र्क क्या पड़ेगा कि जो भी डिप्लोमा पास स्टूडेंट्स हैं उनके लिए गुड न्यूज़ है कि वो आप अप्लाई कर सकते हैं UGEAC के लिए, और जो अप्लाई कर चुके हैं तो उनके लिए बैड न्यूज़ ये है कि उनका मेरिट लिस्ट में फिर से रैंक आने वाला है और उन लोगों का रैंक चेंज हो सकता है। मैक्सिमम लोगों का चेंज होना ही होना है, और उसके अकॉर्डिंग फिर आपको कॉलेज चूज करनी होगी और उसके अकॉर्डिंग आपको कॉलेज मिलेगा। It means अगर आपका रैंक चेंज हुआ, अगर रैंक आपका नीचे जाएगा, ऑब्वियस सी बात है रैंक या तो सेम रहेगी या फिर नीचे जाएगी। तो अगर नीचे गई तो आपका जो कॉलेज मिलने का पॉसिबिलिटी था वो कम हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग स्टूडेंट्स अब अपना प्रिपेयर कर लें, अपना थिंकिंग कर लें और डिसाइड करें और वेट करें कि कब अब न्यू नोटिस आता है BCECE का। तो डिप्लोमा स्टूडेंट्स के लिए गुड न्यूज़ है कि वो अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं UGEAC counselling के लिए, और बाकी स्टूडेंट्स के लिए थोड़ी सी बैड न्यूज़ है। तो स्टूडेंट्स मेरे चैनल पर बने रहें, इस तरह के नोटिस मैं आपको अपडेट करता रहूँगा और सारे प्रोसेसेस को बताते रहूँगा BCECE से related. Thank you very much.